इस वीडियो इस फॉम हलोफार इंग्लिश मेडियम स्कूल हलो स्टूडन, तोड़ वी स्टांडर्ड थर्ड इवेस, फिफ्थ लेस्न दाट इस छोटुस हाउस इस लेस्न में छोटु के घर के बारे में दिया है जो विजब मिल करता है अपने घर से हमारा घर कैसा होता है, कितने rooms होते है, कौन-कौन क्या-क्या करता है, हर एक room में हम कैसे arrangement करते है कितना time उसमें spend करते है, वैसे ही छोटु का जो घर है, बहुत छोटा घर है, कैसा घर है आप देख सकते हो आपको पिक्चर को अपसाव करना है और इसके बारे में आपको समझ लेना है ये फर्स पेज में फोर पिक्चर दिये हैं तो सबसे पहले पिक्चर में आपको क्या देख रहा है छोटो चे हुए वो गाव से आया है और वो जो रस्ते पे है उसको गाडिया दिख रही है बहु और सारे बच्चे यहाँ भाग रहे थे थर्ड पिक्चर में आपको छोटू चोहे एक बड़ा सेमेंड का पाइप है उसमें जाके सू गया है तर फे पिक्चर में क्या दिख रहे हैं छोटू ने वो पाइप को अपना घर बना लिया क्योंकि उसके पास घर ही नहीं था, house ही नहीं था, वहाँ पे उसमें एक ड्रम रख दिया, उसमें पानी भरा हुआ है, और बाहार जो है, चूला बना के उसमें वो खाना पका रहा है, देखिए, अब नेक्स्ट पिक्चर में क्या दिख रहा है, वो छोटु बाहार बेठा है और यहां वहाँ दिख रहा है कि कौन तौन दिख रहा है उससे, गाड़िया दिख रही और कौन से लोग दिख रहे, and he saw that one more boy like him, he was approaching, और उसके जैसे एक बच्चा उसके तरफ आ रहा है, यहां वहाँ देख रहा है, और क्या हुआ, थोड़ी दिन के बाद वो जो लड़क था, उसका फ्रेंड बन गया, उसका जो हाँस में उसका पार्टनर बन गया है, अभी हमें यह सब पिच्च स्टडी करके कुछ कोशिन के आंसर देखने है, गड़ी चोटू थींग वेन ही लुक एक पाईप क्या सोचा होगा चोटू ने? When Chotu looked at the pipe, he thought that, उसने क्या सुचा, that pipe is the safest place to live, safe का जो है, superlative degrees, safe, safer, safest, सबसे safe जगा, मतलब safest place है रहने के लिए, क्योंकि Chotu के पास घर ही नहीं था, Pipe has saved him from strong winds, rain and cold, pipe ने उसको reaction किया था कि save strong winds, जो से हवा रही थी, बारिश हो रही थी, थंड लग रही थी, सबसे pipe ने उसे बचाया था, Next question, How did Chotu use the pipe? Chotu used the pipe to sleep, कैसे युज़ के चotu ने? सोने के लिए Next question, Into which part did Chotu divide the pipe and its surrounded area? कैसे Chotu ने pipe को divide कर दिया और बाजु के अरिया को? Chotu divided the pipe and its surrounding area into first part, कैसे है? Used to sleep or sleeping portion, जो सबसे पहला पाट था, वो सोने के लिए जगार बनाएं Next part है, वो cooking के लिए जगार बनाएं, to cook the food, food पकाने के लिए Part जहे है, for drying clothes, वहाँ पने रसी बांदी, वहाँ पे clothes dry करने के लिए रख दे And one part of it used to store water, can रख दिया वहाँ पे उसमें उनने पानी भर के रख दिया That is how he used this pipe in such a way और बाजु का एरिया जो है, कप्डे सुखा ने के लिए, sleeping करने के लिए, cooking करने के लिए, storing water This is how wisely he used, next question, in which part of this house could, would छोटु like to spend most of the time कौशे पार में उसी बहुत अच्छा लगता होगा, time spend करने के लिए, छोटु would like to spend most of his time At the part where guest can come and sit, बतला बाहर के एरिया में, जहाँ पे उसे आजो बाजु के लोग दिखते थे, जो लोग आके बैटे थे, why do you think छोटु invited Monu to live with him in the pipe, उसने Monu को क्यों invite किया pipe में रहने के लिए, छोटु invited Monu to live with him in the pipe, because Monu has no place to live, Monu can live easily in the pipe, Monu के लिए पाज जगा थी के रहने के लिए नहीं, Monu के लिए जगा pipe में तो थी available, जहाँ पे Monu आराम से रह सकता था, छोटु was living alone in the pipe, छोटु भी अकेला ही रह रह रहा था ना pipe में, तो उसे company चाहिए थी, इसलिए उसने Monu को बुला लिया, तो that Monu can talk and play with him, तो वो बोर हो जाता था, he used to get bored, छोटो बोर हो जाता था, इसलिए उसने Monu को बुला लिया, ताकि उसके साथ कोई बात करने के लिए और खिलने के लिए चाहिए था ना, आपको भी बोर हो जाता ना, अके लिए रहते, तो आफ्रिट्स को बुला लेते हैं वैसे ही छोटो इनवाइटेड Monu to live with him, along with him in the pipe, आपको क्या करना है, अभी एक picture ट्रॉ करना है, आपके घर का और उसे color करना है, अब इस questions के answer लो, आपके घर के बारे में, house के बारे में है, who all live with you in your house, आपके घर में कौन कौन रहता है, देखिए मैंने answer लिया है, मगर आप के accordingly change हो सकता है, को और और लोग भी add हो सकते है, या कम भी हो सकते है, my family member live with me in my house, इसे कौन से family members है, mother, father, sister, brother, grandfather and grandmother, you can also write, आपके घर में अगर अंकल आउंटी रहते हैं, उनके बारे में भी आप लिख सकते हो, next question क्या है, how much time in a day you do you spend in each part of your house, घर के अलग-अलग parts होते हैं, हर एक पार्ट में आप कितना वक्त देते हो, कितना वक्त गुजारते हो, अगर आपके घर में अलग-अलग parts होते हैं, तो उनके नाम लिखना है, और उनमें आप कितना वक्त spend करते हैं, वो लिखना है, देखो मैंने यहाँ पे लिखा है, कि म जो हूँ, रीडिंग रूम में फोर आर देती हूँ, जहाँ पे मैं बुक्स रीड करती हूँ, पढ़ाई करती हूँ, बेडरूम में एट आर, जहाँ पे मैं सोती, ड्राइंग रूम में, जब हमारे महमाना थे, खेलती हूँ, वहाँ पे वन आर देती हूँ, जब हमारे महमा एक पार्ट पहर जाती है पानी पीने के लिए या कुछ खाना लेना है, कुछ बात करने है मम्मी से, तो वो कीछन में जाते है, वो कीछन में जाते हैं, कुछ बाते हैं, कुछ बाते हैं, जो अनिवाइटे हैं, हम उनको बुलाते हैं, फिर भी वो आज आते हैं, घर में रहने के लिए, कि आप सोच सकते हैं, ऐसे कमें इडिया हैं, कि आपको यह पैना, उनका पिक्चेर ढ़र करना है, Can you get such animals to animals that live in your house where uninvited mosquitoes होते है, cockroaches होते है, house flies है, makhya है या फिर lizard हो सकते है तो आपको कॉंसे भी ऐसे दो animals के pictures draw करने है जो uninvited है So I have given here in answer the picture of such animals like rat is there and house fly आपको जो easy लगे वो आप draw कर और लिखो How do you keep your house clean? आप अपने घर को कैसे clean रखते हो? कैसे अच्छा करके रखते हो? कैसे करते हो? By dusting the object kept in a house Sofa होता है, windows उसको dusting करते है By cleaning the house with the help of broomstick जाडू लगाते हैं, broomstick से उसे clean करते है By keeping all the object at their respective place हर एक चीज अपनी अपनी जगा पर रखते हैं जैसे कि अगर हमने खिलोने खिलने के लिए ले लिए तो खिलोने अपनी जगा पर रखतेंगे शूज रखते हैं, जो हम कपड़े निकालते हैं जहाँ पर लॉंट्री एरिया होता है, जहाँ पर कपड़े हम रखते हैं वहाँ पर रख देते हैं ऐसे अलग अलग जगपे we are keeping all the respective places that thing वो ऐल help to keep your house clean कॉन-कॉन help करता है, house clean का रखने में अचली all of our duties to keep the house clean mother, sister, brother help to keep the house clean वेठ जॺन लुट्री आपके घर में जो garbage आता है, वो कहाँ पर रखते हैं तो हम तो dust bean में रखते हैं, we throw the garbage in the dust bean, is the area around your house clean, आपके घर के आजबाजु का जो area है, वो clean है क्या, yes, the area around our is clean, because every day my mother is keeping the area clean, जहां पे, broomstick घुमाते हैं, जहां पे भी कुछ कच्रा हो तो उठाकती है, and I also help my mother to keep the area, clean surrounding, clean, is there any special way in which you decorate your house, when and how, आप अपने घर को सजाते हैं, क्या, कब सजाते हैं, और कैसे सजाते हैं, yes, we decorate our house on location of Diwali, we decorate our house with lights, candles, flowers, etc, we also decorate our house during birthdays of family members, जब हम क्या करते हैं, lights लगाते हैं, या फिर flowers से decorate करते हैं, may name the things with which you decorate your house, we decorate our house with flowers, painting, flower pots, and characters, अलग-अलग decorative चीज़े रखे हम हमारे घर को सजाते हैं, so let us stop here, आगे का जो पाट है, वो हम निक्स सेक्षिन में देख लेंगे, so your homework is to write question and answer in your notebook, goodbye, take care